Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energyupdate है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट थॉट्स आपके लिए क्या हैं, वो क्या सोच रहे हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है और ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। सो, सबसे पहले हमारे पास है nine of pentacles, two of cups, five of swords, the Hierophant and bottom of the deck पर हमारे पास है the emperor. So right off the bat बड़ी अच्छी थॉट्स हैं आपके पार्टनर की, बड़ी पॉजिटिव थॉट्स हैं और सारी रिलेशनशिप के इर्द गिर्द घूमती हैं। मे बी ये ऐसे कोई पर्सन है जिनके साथ आपका रिलेशन नहीं है या फिर जिनके साथ आपकी बात चल रही है सेटल डाउन होने की, शादी की, कुछ ऐसा भी हो सकता है। सो, अब आजकल आ ही ये एनर्जी रही है तो मैं कुछ नहीं कर सकती बिकॉज़ ये कलेक्टिव में एक रीडिंग, कलेक्टिव की एक एनर्जी है शादी की। बहुत से लोग कम कंप्लेन करते हैं कि आप शादी का ही बहुत ज़्यादा जिक्र कर रही हैं आजकल। सो, देखिए जो शादी की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है तो मैं वही आपके साथ डिस्कस करूँगी। कुछ लोगों के लिए रिकन्सिलिएशन भी हो सकता है ये जिसके बारे में आपके पार्टनर सोच रहे हैं, बिकॉज़ रिसेंटली में भी आप लोग अलहदा थे, सेपरेट थे, या अगर आपका रिलेशनशिप नहीं बना है, ये इंसान सिंगल थे, आप भी सिंगल थे, अपनी अपनी ज़िंदगियों पर फोकस कर रहे थे। सो, अब ये इंसान इनके जहन में कन्फ्लिक्ट ये चल रहा है कि मुझे अब रिलेशनशिप में जाना है, मुझे अब रिकन्सिलिएशन करना है या मुझे सिंगल रहना है, मुझे क्या करना चाहिए। ये इंसान इस कन्फ्यूजन में है। फाइव फाइव किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, ऐसा भी लग रहा है कि ये इंसान परेशान इसलिए भी हैं कि वो ये देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि क्या मेरे पास इनफ है कि मैं एक एक रिलेशनशिप पर इन्वेस्ट कर सकूं, एक इंसान से वादा कर सकूं, उसे होप दे सकूं। क्या मेरे पास enough energy, enough time, finances, resources हैं कि मुझे किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में लाना चाहिए या उसके साथ चलना चाहिए। सो, ये इंसान आपके साथ ऑथेंटिक होना चाहते हैं, ये इंसान आपके साथ रियल होना चाहते हैं, आपके साथ यू नो लेफ़्ट राइट नहीं करना चाहते हैं। आई रियली फील कि ये एक बड़ी मच्योर एनर्जी है। ये इंसान काफ़ी पेन ले रहे हैं आप लोगों के कनेक्शन की, आपकी, बिकॉज मे बी आप अपना इंटरेस्ट शो कर चुके हैं, आप बहुत ज़्यादा उनसे प्यार करते हैं और वो भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बिकॉज ये म्यूचुअल लव की एनर्जी है, ये म्यूचुअल एनर्जी है। चाहे कन्फेशन हुआ है, नहीं हुआ है, रिलेशन पुराना है, नया है, what ever the case is, यहाँ पर आप लोगों का लव म्यूचुअल है। जितना आप उनसे प्यार करते हैं उतना ही वो भी आपसे प्यार करते हैं। सो कन्फ्यूजन इस वक्त उनके जहन में ये चल रही है, परेशानी कि हम दोनों आ, चल सकते हैं आगे लॉन्ग टर्म के लिए या नहीं, क्या मेरे पास इनफ है, क्या मैं इस इंसान के काबिल हूँ या इस इंसान के लिए इनफ हूँ या नहीं, या ये इंसान ज़्यादा बेहतर डिज़र्व करता है या करती है, यू नो इस तरह के क्वेश्चंस हैं आपके पर्सन के जहन में, वो इस तरह की चीज़ें सोच रहे हैं। और मुझे ये भी फील हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो ये भी सोच रहे हैं कि वो डिफीट You know हारना नहीं चाहते हैं, वो आपको हारना नहीं चाहते हैं, डिफीटेड फील नहीं करना चाहते हैं। ये इंसान ये भी सोच रहे हैं। और मुझे ये भी फील हो रहा है कि आप लोगों के दरमियान कुछ डिफरेंसेस भी हैं, सो उनके बारे में भी सोचते हैं। यानी आप लोगों का सोचने का तरीका डिफरेंट हो सकता है, समटाइम्स कुछ चीज़ों पर आप दोनों की बहस होती है, आ, कुछ चीज़ों पर आप दोनों सेम पेज पर नहीं हैं, तो उनके बारे में भी इंसान सोचते हैं बहुत ज़्यादा कि कुछ चीज़ों में हम दोनों सेम नहीं हैं, सो उस पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। You know her angle से वो सोच रहे हैं कि कितने कंपैटिबल हैं आप दोनों और आप दोनों लॉन्ग टर्म के लिए क्या क्या फ्यूचर है आप लोगों के इस कनेक्शन का, क्या हो सकता है, you know. सो हर एस्पेक्ट से, हर एंगल से वो आपके बारे में और इस रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हैं। I do feel कि ये इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं। मेनली उनके जहन में ये है कि वो आपके साथ चलना चाहते हैं, आपके साथ लॉयल हैं, कमिटेड हैं आपसे, बट कुछ चीज़ों पर काफ़ी ज़्यादा वो सोच रहे हैं। सो देखते हैं कि ये फाइव ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर क्यों है। ओके, दो कार्ड्स फ्लाई किए हमारे पास है, ten of cups and queen of pentacles. Okay, so वो ये सोचते हैं कि कहीं वो आपके साथ ज़्यादती ना कर जाएं, आपसे शादी हो भी जाएगी बट कहीं वो आपसे ज़्यादती ना कर जाएं, कहीं आ, वो आपके लिए अगर इनफ ना हुए, प्रोवाइड ना कर सके, आपके स्टैंडर्ड के मुताबिक ना हुए, इस तरह की चीज़ें वो सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा। सो ये इंसान आपके साथ नाइंसाफ़ी कभी नहीं करना चाहते हैं। वो ये इस बारे में सोच सोच के बड़े परेशान होते हैं कि कहीं मुझसे नाइंसाफ़ी ना हो जाए। और फिर वही बात अंडरस्टैंडिंग की कि हमारी अंडरस्टैंडिंग किस हद तक होगी, किस लेवल तक होगी, आगे आने वाली ज़िंदगी कैसी होगी। सो ये है शादी का कार्ड। फिर आप लोग कहेंगे शादी की बात हो रही है। सो ये इंसान इतना सोच रहे हैं कि शादी के बाद की ज़िंदगी कैसी होगी। सो काफ़ी ज़्यादा you know ये इंसान सोच रहे हैं आपके इस रिलेशन के बारे में। सो ये आपकी quick energyupdate थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.